अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel all about civil engineer. Guys, आज की हमारा जो टॉपिक है वो है unconfined compression test. इसका ASTM कोड है D two one double six. सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। This test method covered the determination of the unconfined compressive strength of cohesive soil in the intact or remolded condition using strain control application of the axial load. तो ये जो हम टेस्ट करते हैं, सबसे पहले तो हम इसकी कंप्रेस कंप्रेसिव स्ट्रेंथ मालूम करने के लिए चेक करते हैं, और ये टेस्ट हमारा जो होता है वो सिर्फ कोहेसिव सॉइल का ही हो सकता है। कोहेसिव सॉइल हमारी वो होती है जो प्लास्टिसिटी जिसके अंदर होती है, जो बाउंड बना सकती है जो सॉइल, उसको कोहेसिव सॉइल कहा जा सकता है, उसको कोहेसिव सॉइल कहते हैं। तो उस सॉइल का जो है हम इंटैक्ट कंडीशन या रिमोल्डेड कंडीशन में जो है इस मशीन पे रख के जो है उसका कंप्रेशन टेस्ट करते हैं और उसकी स्ट्रेन, उसकी डिफॉर्मेशन जो है वो चेक करते हैं। तो इसके हम एक या तो रिमोल्डेड स्पेसिमेन बनाते हैं या हमारा जो इंटैक्ट स्पेसिमेन होता है जो हम एसपीटी में शेल बाय ट्यूब से जो है सैंपल लेते हैं, सैम्पलर ट्यूब से, उसका भी टेस्ट कर सकते हैं। और अगर वो डिस्टर्ब हो जाए हमारा तो हम उस, उसी को रिमोल्डेड स्पेसिमेन बना के फिर उसका टेस्ट करते हैं। तो गाइज़, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो सबसे पहले हम इसके अपरेटस के बारे में जान लेते हैं। हमारे पास मशीन होती है अनकन्फाइंड कंप्रेशन डिवाइस। ये इसकी एक जो गेज इधर लगी हुई होती है अपर प्लेटन पर, ये हमारी कहलाती है स्ट्रेन गेज, और ये जो प्रोविंग रिंग के अंदर लगी हुई होती है लोडिंग गेज होती है, और ये हमारा अपर प्लेटन है और ये बॉटम प्लेटन है जिसके बीच में हम अपने स्पेसिमेन को रख के उसका टेस्ट करते हैं। मोल्ड हो चाहिए हमें एक, और उसका एक्सट्रैक्टर और कंपैक्टर दोनों यही होता है जो इसमें सॉइल को कंपैक्ट भी करता है, इसमें से एक्सट्रैक्ट भी करता है। और स्टॉप वॉच हमें चाहिए। सबसे पहले हम मालूम कर लेते हैं weight of sample. Weight of sample हम किस तरीके से लेंगे। हाँ, इस मोल्ड के वॉल्यूम के हिसाब से लेना है सॉइल का, तो वो कि किस तरीके से हम निकालेंगे। सबसे पहले तो हमें ड्राई डेंसिटी मालूम होनी चाहिए अपनी जो सॉइल हम यूज़ कर रहे हैं उसका मॉइस्चर कंटेंट परसेंटेज मालूम होनी चाहिए, natural moisture content. Diameter of mould हमारा कितना होगा, इंटरनल डायमीटर जो है 3.5 centimetre. Ratio of mould height, height की जो रेशियो रहेगी वो डाई से टू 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 पॉइंट फाइव तक रहेगी। हाइट ऑफ मोल्ड हमारी कितनी है, सेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर। इसका एरिया निकालेंगे। सबसे पहले एरिया का फॉर्मूला आपको मालूम है, पाई रेडियस स्क्वायर, पाई की वैल्यू ये है और हमारा रेडियस जो है थ्री पॉइंट फाइव, डाई का रेडियस वन पॉइंट सेवन फाइव बनता है, तो इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे पास एरिया आ जाएगा मोल्ड का। फिर वॉल्यूम हम निकालेंगे, एरिया को मल्टीप्लाई कर देंगे इसकी हाइट से सेवन पॉइंट टू से, तो हमारे पास इसका वॉल्यूम आ जाएगा sixty nine point three centimetre cube. फिर वेट ऑफ सैंपल हम निकालेंगे, वॉल्यूम जो हमारे पास वॉल्यूम आएगा मोल्ड का उसको मल्टीप्लाई कर देंगे डेंसिटी से, तो वन ट्वेंटी फोर ग्राम जो है हम सॉइल यूज़ करेंगे टेस्ट के लिए। वेट ऑफ वाटर हमारा इलेवन पॉइंट एट परसेंट है, तो one twenty four divided by hundred multiply by eleven point eight, तो आपके पास आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट सिक्स ग्राम वाटर जो है वो आप सॉइल में यूज़ करोगे। अब हम इसका प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम weight of sample of soil one twenty four gram and add water fourteen point six gram in sample. one twenty four gram आप वेट लोगे सॉइल का, उसमें फिर फोर्टीन पॉइंट सिक्स ग्राम आप वाटर ऐड कर दोगे। Mix the sample and fill into the mould and compact soil. फिर आपने जो है सॉइल को मिक्स करना है वाटर में और जो है मोल्ड के अंदर फिल कर देना है और फिर इससे कंपैक्टर से जो है कंपैक्ट करना है, थोड़ा थोड़ा डाल के जो है ग्रेजुअली आपने करना है। Open the mould and extract the specimen. फिर आपने मोल्ड को ओपन कर लेना है, सेंटर से ओपन हो जाता है और जो है एक्सट्रैक्ट कर लेना है जो आपका स्पेसिमेन है। Determine the average height and diameter of specimen. फिर आपने इसकी हाइट और डाया जो है स्पेसिमेन का चेक कर लेना है। Place the specimen in loading device at centred on the bottom platen. फिर आपने इसको जो है मशीन में रख देना है, आपकी जो डिवाइस है उसके सेंटर में, बॉटम जो पे जो आपके प्ले, प्लेट है उसके सेंटर में रखना है आपने। फिर जो है adjust the loading device upper platen just contact with the specimen. फिर आपका जो ये अपर प्लेटन है इसको आपने इसकी स्पेसिमेन के ऊपर टच कर देना है, मतलब टच करना है, उसके साथ टच हो जाए। ज़ीरो द डिफॉर्मेशन इंडिकेटर. फिर आपने दोनों अपनी जो है गेजेस को ज़ीरो कर लेना है या इनिशियल रीडिंग आप नोट कर लें। Apply the load load procedure and axial strain at a rate half to two percent per minute. Load का जो रेट है आपका वो है हाफ परसेंट से दो परसेंट तक पर मिनट में जो है वो आप इस तरीके से उसका लोड दोगे। The rate of of strain should be chosen so that the time of a failure does not exceed about 15 minutes.
आपने जो भी रेट देना है, ये आपको स्पेसिमेन को देख के आइडिया करना है कि आपने हाफ रेट देना है, वन परसेंट रेट देना है, वन एंड हाफ परसेंट देना है। स्पेसिमेन को देख के डिसाइड करना। जो भी आप रेट दोगे फिफ्टीन मिनट्स के अंदर अंदर जो है आपका वो स्पेसिमेन फेलियर हो जाना चाहिए, मतलब क्रश हो जाना चाहिए फिफ्टीन मिनट के अंदर अंदर। तो इस हिसाब से आपने रेट देना है। Record the load deformation and time values at sufficient interval. फिर आपने जो है रिकॉर्ड करना है डिफॉर्मेशन, ये वाली गेज को, स्ट्रेन गेज को इस और ये अपना लोड गेज को आपने जो है और टाइम के हिसाब से नोट करते रहना है। थर्टी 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 सेकेंड के हिसाब से नोट करते रहना है। इस हिसाब से सफिशिएंट इंटरवल्स है, ज़्यादातर हम लोग थर्टी थर्टी सेकेंड्स के हिसाब से ही वो नोट करते रहते हैं, रिकॉर्ड करते रहते हैं। Usually ten to fifteen points are sufficient, और दस से जो है पंद्रह पॉइंट जो है वो काफ़ी होते हैं हमारे इस टेस्ट में कि हम जो रीडिंग नोट कर रहे हैं वो दस से पंद्रह पॉइंट्स हम नोट करते हैं, वो काफ़ी होते हैं। Continue loading until the load value decrease with increasing strain और until fifteen percent strain is reached. फिर आपने जो है लोड को कंटिन्यू करना है जब आपकी रीडिंग जो है डिक्रीज़ होना शुरू हो जाए। लोड की रीडिंग आपकी बढ़ती है, जब ये एक आपका क्रश हो जाता है तो फिर रीडिंग डिक्रीज़ होना शुरू हो जाती है। तो जब तक आपने करना है, और या तो पंद्रह परसेंट जो है स्ट्रेन मज़ीद आगे चला जाए, फिफ्टीन परसेंट जो है और तक पहुंच जाए आपका जो स्ट्रेन है, तो वहाँ तक भी आप इसको लोड दे सकते हैं। अब हम इसकी कैलकुलेशन के बारे में जान लेते हैं। इस तरीके से हम इसकी रीडिंग्स वगैरह नोट करेंगे। टाइम जो है थर्टी थर्टी सेकेंड्स के हिसाब से हमने इधर लिख लिया। थर्टी सेकेंड्स पे हमारी स्ट्रेन रीडिंग यानी कि ये वाली रीडिंग कितनी आई वो हमने लिख ली, और लोड की रीडिंग जो है प्रूविंग रिंग की वो कितनी आई है हमने थर्टी थर्टी सेकेंड के हिसाब से जो है लिख लिया। सबसे ज़्यादा हमारी जो रीडिंग है अल्टीमेट लोड जो है हमारा वो three point three and half minute पे जो है वो आ रहा है। उसके बाद ये देखें आप लोड डिक्रीज़ हो रहा है, तो इस हिसाब से हमने इसको कर लेना। अब हमने जो है Strain Percent निकालनी है। Strain Percent क्या है, वो कैसे निकालते हैं, ये हमारी जो है Strain Percent इन सब की आगे इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये मैं Strain Percent इसका फार्मूला ये है। इसमें जो हमारे पास ये वाली वैल्यू है वो कहलाती है length change of specimen as read from deformation indicator. जब आपका ये डिफॉर्मेशन हो रहा था, मतलब इसके ऊपर लोड डल रहा था, तो इसकी लेंथ कम हो रही थी, तो वो लेंथ जो है हमने इधर लिखी है, वो रीडिंग हमने इधर लिखी है पॉइंट टू फाइव।
सही है। और ये जो हमारे ये वैल्यू है इनिशियल लेंथ ऑफ स्पेसिमेन है, जो हमारा टेस्ट से पहले स्पेसिमेन की हमने लेंथ ली थी वो हमारी सेवेंटी टू एम एम है। तो हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। वन पॉइंट नाइन सेवन हम कर रहे हैं, ये जो हमारा अल्टीमेट लोड है इसका कर रहे हैं वन पॉइंट नाइन सेवन, ये हमारी रीडिंग आई थी, इसको हमने डिवाइड कर दिया सेवेंटी टू जो हमारी स्पेसिमेन की इनिशियल लेंथ थी और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर दिया, तो ये हमारा स्ट्रेन आ गया टू पॉइंट सेवन परसेंट। इसी तरीके से हम निकालेंगे करेक्टेड एरिया। करेक्टेड एरिया हमारा ये आ गया, इसको हम किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, इसका फार्मूला हमारे पास ये है। ये हमारे पास है इनिशियल क्रॉस सेक्शनल एरिया, जो हमने टेस्ट से पहले एरिया निकाला था स्पेसिमेन का, वो हमारा ये है nine nine six two point five M M square. और ये, ये वैल्यू हमारी जो है ये स्ट्रेन की वैल्यू टू पॉइंट सेवन परसेंट। इस हिसाब से हमारी, हमारा एरिया जो इनिशियल था वो ये आ गया। स्ट्रेन हमारा टू पॉइंट सेवन है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड पे वन से माइनस कर देंगे, फिर एरिया को इससे डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा nine eight nine point two M M square जो है हमारा अल्टीमेट लोड जो है उसमें ये हमारा आ गया करेक्टेड एरिया। अब हमें लोड जो हमारा मशीन में जो है किलो न्यूटन में था, अब हमने इसको न्यूटन में कन्वर्ट करना है तो हम सारी वैल्यूज़ को थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास ये न्यूटन में आ जाएगा, क्योंकि हमें इसको न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में स्ट्रेंथ देनी है, यानी कि मेगा पास्कल में, तो हम इसको न्यूटन एम एम में लेंगे। कंप्रेसिव स्ट्रेस के लिए क्या है, पी डिवाइडेड बाय ए, यानी कि टू सेवेंटी फोर जो हमारा किलो न्यूटन में वो लोड इन न्यूटन में है टू सेवेंटी फोर, इसको डिवाइड कर दिया हमने इसके करेक्टेड एरिया से नाइन एट नाइन पॉइंट टू से, तो हमारे पास ये इसकी स्ट्रेंथ आ गई point two twenty eight newton per M M square. इसी तरीके से आप हर वे हर लोड को जो है उसके करेक्टेड एरिया से डिवाइड करेंगे तो आपके पास सबकी आ जाएगी। लेकिन यहाँ ये हमारे पास अल्टीमेट लोड है, तो अल्टीमेट लोड हमारा क्यू यू कहलाता है, तो इसलिए हम इस ये हमारी जो है क्यू यू जो आ गई है point two eight newton per M M square. अब share Strength हम कैसे निकालेंगे, share Strength का फार्मूला ये Q U divided by two, तो क्यू यू हमारा है point two eight divided by two करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा पॉइंट वन फोर वन। तो गाइज बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी डिफ़िकल्ट कैलकुलेशन है इसकी, यही मैंने बड़े वाज़े करके आपको समझाने की कोशिश करी है। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई क्वेश्चन है, कोई बात समझ में नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्शन में आए कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.